यूपी के हरदोई में महौल खराब करने की कोशिश करने का मामला सामने आया है जहां मस्जिद पर जैश्री राम लिख दिया गया जिसके बाद लोगों में आक्रोश भी देखा गया लेकिन मुस्लिम समुदाय के लोगों ने सूधबूच का परिशे दिया और शांती बनाये रखी फिलाल पुलिस ने आराजक तत्तों को 24 घंटे के अंदर खोज निकालने का आश्वासन दिया है अराजक तत्तों के महौल खराब करने की कोशिश का ये मामला हर्दोई जिले के थाना सांडी इलाके के कजबा सांडी का है दरसल कजबा सांडी में नवाब गंज महले के निकट बिलगराम चुंगी परिस्तित तंजीम मस्जिद में सुबा जब लोग नमास अदा करने मस्जिद पर पहुँचे तो गेट पर जो लिखा था उसे देखकर दंग रह गए गेट पर गेरुए पेंट से जैश्री राम लिखा था सूचना के बाद तमाम कजबे के मुसलिम समुदाय के लोगों की भीर मौके पर एकटा हो गई मुसलिम समुदाय के लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी मौके पर पहुँची पुलिस ने मुसलिम समुदाय के लोगों से बादचीत की और अराजक तत्यों के खिलाफ कारवाई करने का आश्वासन दिया मुसलिम समुदाए के लोगों का कहना है कि चुनाव नजदीक है ऐसे में ये किसी political व्यक्ती से जुड़े हुए और किसी शक्स की भी शरारत हो सकती है पुलिस ने मुसलिम समुदाय के लोगों को आश्वासन दिया है कि महौल खराब करने की कोशिश करने वाले लोगों के खिलाफ कारवाई की जाएगी और उन्हें 24 घंटे में खोज निकाला जाएगा और मुकदम भी पंचपितिया लिया है इस संबंद्ध में स्थानी श्थाज़ पर सीसीड़ी फूरे जोगरा डेख जा रहा है और स्वियार 5डी से भी तराश किया जहां तक किस ने किया है क्या ise मन्शाव सकती इसके बारे में यह कि विगत में अभी तमाम कोई रहे हैं सारे पर सांपरदैक सर्भाव से निकले हैं, तो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि कोई शरारती अर्थवा विच्छ तखत्त हो जो है, अपने जिस वारत के लिए ऐसा काम किया है, शीकरी इसको तलाश लिया जाए है. जिसको लेकर CCTV भी खंगा ले जा रहे हैं, फिलाल मौके की नजाकत को देखते हुए मस्जिद के आसपास भारी पुलिस बल तैनात कर दिया गया है. और लोगों से शांती विवस्था बनाये रखने की अपील की गई है. हरदोई से माई भारत के लिए ब्यूरो चीफ अर्वेंद तिवारी की रिपोर्ट.